ओम शांति। शरीर का नाम bk Kiran Ghai. इस brahmakumaris संस्था से मैं और मेरे जुगल जी जुड़े हैं। हमको लगभग तेरह साल हो गए जब से हम इस संस्था से जुड़े हैं, अब में खूब संस्कारों का परिवर्तन देखा है, क्योंकि बाबा का जो ज्ञान है ना, ज्ञान का सारी संस्कार परिवर्तन है। पहले बिगिनिंग में थोड़ा गुस्सा आता था, मगर जो बाबा का ज्ञान को धारण करके उसके स्वरूप बने हैं तो वो गुस्सा अब तो नाम मात्र रह गया है। पहले हम, जब हम मैं स्कूल में टीचर थी, जब भी मैं तेरह साल से लगभग मुझे एक छुट्टी नहीं ली, मैंने सीधा छः बजे सिक्स ओ क्लॉक में यहाँ आती थी और सेवन ओ क्लॉक यहाँ पर मेडिटेशन करके स्कूल जाती थी। तो एज ए रिज़ल्ट क्या हुआ है, स्कूल में टीचर्स मेरे को जैसे हमने ज्ञान को धारण किया, जैसे स्वरूप बने हो, टीचर्स हमारे पास आते थे, बैठते थे, तो कहते आपके पास बैठकर बड़ा सुकून मिलता है और पॉजिटिव वाइब्स मिलती हैं। इवन जो स्कूल के बच्चे पास आउट कर गए, वो उनके पेरेंट्स आते थे तो कहते वो उनको इतना खुशी रहती थी ना कि आपको ना पास बैठकर हमको पॉजिटिव वाइब्स बहुत मिलती हैं। तो मुझे स्कूल में एज ए ये बताना चाहूँगी कि बेस्ट टीचर अवार्ड भी मिला। ये बेस्ट टीचर अवार्ड का श्रेय मैं अपने बाबा को देना चाहूँगी, क्योंकि जब तक हमने ज्ञान को धारण करके स्वरूप नहीं बने तो कुछ नहीं है। एक मैं और आपको एग्जांपल देना अनुभव सुनाना चाहूँगी। कुछ दिन पहले मुझे अब्रोड जाने का मौका मिला। जब वापसी पर हमारी फ़्लाइट थी जो डैलस से चलनी थी, वो फ़्लाइट थी हमारी दो पैंतालीस की। दो पैंतालीस की प्लेस पे उन्होंने डिले कर दिया फोर फिफ्टीन। फोर फिफ्टीन वो जो हमारी फ़्लाइट पहुंची थी एट फोर्टी, और जो कनेक्टिंग फ़्लाइट थी हमारी वो हमारी थी वो एट फिफ्टी। एट फिफ्टी वो हमने कैच नहीं कर पानी थी, क्योंकि उन्होंने उधर से हमें मेल आ गई कि आपकी जो फ़्लाइट है वो मिस हो सकती है, या तो आप कैंसिल करके न्यू फ़्लाइट ले लो। तो मैंने बाबा को किया, मैंने कहा बाबा ये फ़्लाइट तो मैंने लेनी, क्योंकि उन्होंने अरेंज करना था होटल। उधर से मेरी बेटी का फ़ोन आ गया कि मम्मी आप इस फ़्लाइट में नहीं जा रहे हो, क्योंकि आप तो बाहर का खाना खाते नहीं हो बिल्कुल भी, तो आपको बड़ी कॉम्प्लिकेशंस आएंगी। मैंने कहा बेटे कोई बात नहीं, मैं फ़्लाइट पकड़नी है तो यही पकड़ूंगी फ़्लाइट। तो ऐसे क्या हुआ, थोड़ी फ़्लाइट तो हमने ले ली, जब बैठे हमने तो उधर जब लैंड करने लगा प्लेन तो उन्होंने अनाउंसमेंट कर दी कि ये प्लेन जो दिल्ली वालों के लिए है वो अब सवा नौ बजे चलेगा। इतना खुश, इतना शुक्र है बाबा, बाबा को इतना धन्यवाद किया कि बाबा आपने सुना है हमारी बहुत बहुत फरियाद सुनी बाबा ने। बाबा को फिर हमने कहा कि बाबा अगर ये फ़्लाइट मिस हो जाती तो हम एक दिन डिले भी होते और कॉम्प्लिकेशंस भी होती। तो बाकी शुरू शुरू में मेरे को बहुत ज़्यादा, जैसे बाबा पे निश्चय भी नहीं आता था शुरू में, तो उसमें मैं बताना चाहती हूँ कि जब मुझे निश्चय नहीं आता था ना, तो यहाँ पर मुझे ना कुछ दिन में यहाँ पर फील होने लग जाता था, माथे के बीच में भारीपन सा, भारीपन सा फी, फील होना रेगुलर फाइव फाइव से सेवन डेज। तो एक दिन क्या हुआ, तेज चमकती लाइट मेरे चमकी, तो मुझे उस जैसे लग रहा था मुझे बाबा ने पकड़ लिया। तब से मैंने, तब से लेकर आज तक बाबा का हाथ पकड़ा और ना मैं कभी छोड़ूंगी।
बाबा, मैं आप सबसे यही अनुरोध करती हूँ कि बाबा के जो बाबा ने हमें ज्ञान दिया है, उसका बाबा ने ये कहा है, बच्चे अपने साक्ष्य, मेरी प्रत्यक्षता आप अपने चेहरे और चलन से करो। और मैं सभी भाई बहनों को यही अनुरोध करती हूँ कि अब आपकी प्रत्यक्षता अपने चेहरे और चलन से करो, क्यों, ताकि दूसरे समझ सके कि इनको पढ़ाने वाला कोई विशेष टीचर है। ओम शांति।